Hello guys, welcome to YouTube channel. इस चैनल में आपको हेल्थ को मेंटेन रखने के लिए बेस्ट टेक्निक बताएंगे, डिसीज को कम करने के लिए best tablet, best injection and best syrup के बारे में बताएंगे। आज का हमारा टॉपिक है Aciloc injection. इसे हम Ranitidine injection के नाम से भी जानते हैं। इस injection के यूज के बारे में बताएंगे और डॉक्टर किस डिसीज के टाइम इस injection का यूज करते हैं इसके बारे में बताएंगे और Aciloc injection का रूट ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में बताएंगे और इसके कंटेंट के बारे में बताएंगे और Ranitidine injection के DOSE के बारे में बताएंगे और Ranitidine injection से क्या साइड इफेक्ट हो सकते हैं इसके बारे में बताएंगे। इसलिए वीडियो आप सबके लिए इंपॉर्टेंट हो। एसिलॉक मार्केट में टेबलेट फॉर्म में भी अवेलेबल है, सिरप फॉर्म में भी अवेलेबल है और injection फॉर्म में भी अवेलेबल है। पर हम इस वीडियो में Aciloc injection के बारे में बताएंगे। इसका पॉपुलर ब्रांड नेम है Ranitidine injection, सेकंड है आरलॉक injection. ये 2 ml के एम्पुल में अवेलेबल होता है। Ranitidine injection का यूज डॉक्टर की डिसीज को कम करने के लिए इस injection का यूज करते हैं, इसके बारे में बताते हैं। स्टमक में या पेट में एसिड का सिक्रेशन बढ़ जाता है जब उसको कम करने के लिए Aciloc injection का यूज करते हैं। या पेट में बहुत अधिक गैस हो या अपचन की समस्या हो रही है या पेट में दर्द दे रहा है या पेट फूल रहा है या पेट का साइज बढ़ रहा है, जब भी इस injection का यूज कर सकते हैं। और स्टमक में पेन हो रहा है जब भी इस injection का यूज कर सकते हैं। या स्टमक अल्सर हो या मुंह में छाला हो जब भी इस injection का यूज कर सकते हैं। या peptic ulcer हो जब भी, या peptic ulcer के टाइम आपको पेट में दर्द हो या किसी प्रकार का सिम्टम्स देखने को मिल रहा है जब भी इस injection का यूज कर सकते हैं। और आप कभी अल्कोहल लिए हो तो वो आपके पेट में बहुत अधिक एसिड सिक्रेशन हो जाए और आपको वोमिटिंग की समस्या हो रही है और किसी प्रकार की समस्या हो रही है पेट में, जब भी इस injection का यूज कर सकते हैं। और प्रेग्नेंट फीमेल को पेट में गैस की समस्या है या एसिड की समस्या है या किसी प्रकार के पेट दर्द दे रहा है जब भी इस injection का यूज कर सकते हैं। प्रेग्नेंट फीमेल के लिए injection सेफ है। और पेट में किसी प्रकार से पेन हो जब भी इस injection का यूज कर सकते हैं। Aciloc injection लगाने के बाद आपके बॉडी में क्या साइड इफेक्ट हो सकते हैं इसके बारे में बताते हैं। आपके बॉडी में जिस जगह में Aciloc injection लगाया है उस जगह में स्वेलिंग आ सकती है या पेन हो सकता है या रेडनेस आ सकती है या आपके बॉडी में पेन हो सकता है या आपका सिर दर्द दे सकता है या आपको लेजीनेस की समस्या हो सकती है या आपका बीपी लो हो सकता है। ये जनरल साइड इफेक्ट है Ranitidine injection के। ये साइड इफेक्ट बहुत कम देखने को मिलते हैं, बहुत कम, यानी कि कभी कभी किसी व्यक्ति को देखने को मिलता है ये साइड इफेक्ट। Aciloc injection के रूट ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में बताते हैं। इस injection को इंट्रावेनस भी लगाया जा सकता है और इंट्रामस्कुलर भी लगाया जाता है। इंट्रावेनस के बारे में बताते हैं। आप या आपके फैमिली में किसी पर्सन बहुत अधिक फीवर हो या टाइफाइड फीवर हो या डेंगू फीवर हो या कोई क्रिटिकल डिसीज है, जैसे कि उनको किसी प्रकार का डिसीज है, जैसे कि उनको ऑपरेशन होने वाला है या किसी पर्सन को क्रिटिकल डिसीज है, उनको DNS लगाएं या RL लगाएं या ENS लगाएं, उसमें भी Aciloc injection को इंजेक्ट किया जाता है, क्योंकि उनको बॉडी को मेंटेन करने के लिए Aciloc injection को इंट्रावेनस भी लगाया जा सकता है। Ranitidine injection के DOSE के बारे में बताते हैं। कभी भी DOSE को बॉडी वेट, सेक्स, एज और डिसीज के हिसाब से ही इस injection के DOSE को डिसाइड किया जाता है। पर हम एक जनरल DOSE के बारे में बताते हैं। बुजुर्ग व्यक्ति या एडल्ट पर्सन या बच्चों को 10 साल के ऊपर के व्यक्तियों को 2 ml injection लगाया जा सकता है 24 आवर्स में एक बार। बहुत अधिक समस्या हो तो या क्रिटिकल टाइम हो तो उन्हें 2 बार भी लगाया जा सकता है Aciloc injection. ये वीडियो आप सबको नॉलेजेबल लग रही हो तो वीडियो को लाइक करें, इन चैनल को सब्सक्राइब करें। Wish for the good health. Thank you my friend.